तो गाइस इस video के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं WWE Monday Night Raw के बारे में, क्या हुआ था एंड मैं पूरा आपको बताने वाला हूं। पर इस video को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि जो जॉन सीना है वो हो चुके हैं इंजर्ड। जी गाइस, ये वाली न्यूज आई थी WWE के चैनल पे कि वो बता रहे थे कि लास्ट मंडे नाइट रॉ के अंदर जो उनका मैच था फैटल फोर वे वाला, उसके अंदर जॉन सीना को हो गई थी एक लेग पे इंजरी, जिसकी वजह से शायद वो रॉयल रंबल में कम्पीट ना कर पाए। पर गाइस मेरे हिसाब से ये बात आ, सच नहीं है। मेरे हिसाब से ये एक प्लानिंग कर रहे हैं ताकि उनका एक सरप्राइज रिटर्न हो सके रॉयल रंबल के अंदर। पर खैर ये आने वाला टाइम बताएगा। फिलहाल हम इस video के अंदर बात करने वाले इस बारी की मंडे नाइट रॉ के बारे में। तो गाइस अगर आप लोग जानना चाहते हो तो इस video को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए Wrestle India को। तो मेरा नाम है गौतम, आप लोग देख रहे हो Wrestle India. चलिए गाइस इस video को शुरू करते हैं। तो गाइस इस रिव्यू के अंदर हम लोग स्टार्टिंग के अंदर बात करेंगे जो कि मेन मेन चीजें हुई थी मंडे नाइट रॉ के अंदर, जिसके अंदर की जो पहली सेगमेंट थी वो थी mister McMahon, Finn Balor, Braun Strowman और ब्रॉक लेसनर के बीच में, जिसके अंदर की फिन बैलर और brawn स्ट्रोमन के बीच में बहुत बड़ी बहस हो रही थी। तो मिस्टर मैकमैन बनाते हैं match Braun Strowman versus Finn Balor, और जो ब्रॉक लेसनर थे वो थे रिंग के पास खड़े हुए। तो गाइस ये वाला मैच स्टार्ट होता है, बहुत ही ज्यादा एंटरटेनिंग मैच होता है, बहुत ही ज्यादा ब्लोज होते हैं। इसके अंदर होता क्या है कि ब्रॉक लेसनर बीच में आ जाते हैं मैच के, पर फिन बैलर उनको अटैक कर देते हैं। तो जो एंडिंग के अंदर होता है कि जब वो अपना फिनिशर दे चुके होते हैं brawn स्ट्रोमन को फिन बैलर, बीच के अंदर ब्रॉक लेसनर आ जाते हैं एंड अटैक करते हैं फिन बैलर को एंड they देते हैं बहुत ही बड़ा एफ फाइव एंड को मैसेज दे देते हैं कि वो रॉयल रंबल के अंदर यूनिवर्सल टाइटल अपना रिटेन करेंगे। तो गाइस ये होती है हमारी पहली सेगमेंट। तो जो मैच का रिजल्ट था नो कॉन्टेस्ट हो जाता है, पर फिन बैलर जीत जाते हैं विद नो डिस्क्वालिफिकेशन के साथ। तो हम लोग अगली सेगमेंट की तरफ बढ़ते हैं जो कि है Bobby Lashley versus Apollo Crews के बीच में। तो इस सेगमेंट के अंदर होता क्या है कि एक body building competition post down होता है, जिसके अंदर की बॉबी लैशली अटैक कर देते हैं अपोलो क्रूज का एंड वहां से हो जाता है मैच स्टार्ट। तो गाइस ये वाला जो मैच था ये विदाउट टाइटल मैच था, मतलब इसके अंदर इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप इन्वॉल्व नहीं थी। तो होता क्या है, बीच के अंदर जो उनके पार्टनर हैं बॉबी लैशली के, वो अटैक कर देते हैं अपोलो क्रूज को एंड इसके अंदर वो उसका एडवांटेज उठा लेते हैं बॉबी लैशली एंड पिन कर देते हैं अपोलो क्रूज को वन टू थ्री एंड वो जीत जाते हैं ये वाला मैच। तो जैसे ही वाला मैच खत्म होता है आ जाते हैं सेथ रॉलिंस रिंग के अंदर, जिसके अंदर की सेथ रॉलिंस जो मार्टिन लूथर जूनियर है उनको पहले याद करते हैं, ये बताते हैं कि वो कितनी ज्यादा उनकी इंपॉर्टेंस थी हिस्ट्री के अंदर एंड इसके बाद उनको इंटरप्ट कर देते हैं ड्रू मैकिंटायर एंड ये वाला मैच हो जाता है शुरू, जो कि है Seth Rollins versus Drew McIntyre. तो गाइस मैं ये कहना चाहूंगा ये वाला था मैच ऑफ the night, ये बहुत ही अच्छा मैच था। अगर आपको मौका मिले तो ये वाला मैच आप जरूर देखिएगा। बहुत ही ज्यादा हाई फ्लाइंग मूव्स थे, बहुत ही अच्छे स्टंट्स थे इस मैच के अंदर, बहुत ही ज्यादा क्लोज पिनफॉल्स होती हैं, पर एंड के अंदर सेथ रॉलिंस रोल कर देते हैं ड्रू मैकिंटायर को एंड पिन कर देते हैं फॉर वन टू थ्री एंड जीत जाते हैं Seth Rollins. And Seth Rollins message पहुंचा देते हैं ड्रू मैकिंटायर को कि वो जीतने वाले हैं इस साल का रॉयल रंबल।
तो गाइस अगर मैं बाकी सारे मैचेस की बात करूं तो मैं आपको उनकी ब्रीफ समरी दे देता हूं। तो अगला वाला मैच होता है हमारा Lucha Dragons party versus Jinder Mahal and Singh brothers, जिसके अंदर की लूचा ड्रैगन पार्टी जीत जाती है। इसके अंदर ग्राम मेटालिक पिन कर देते हैं सिंह ब्रदर को। तो हमारी अगली सेगमेंट होती है alexa bliss की, जिसके अंदर की वो अनाउंस करती है कौन कौन सी वुमेन्स कंपीट कर रही है रॉयल रंबल के अंदर, जिसके अंदर की बहुत सारी वुमेन्स आ जाती हैं जैसे कि Nia Jackson, Ember Moon, and वो करना शुरू हो जाती है बहुत बड़ी ब्रॉल, जिसके अंदर की एंड के अंदर लेसी इवांस आ जाती हैं, अनाउंस करती हैं कि वो कंपीट करने वाली है 2019 वुमेन रॉयल रंबल के अंदर। तो हम लोग अगले मैच की तरफ बढ़े तो अगला मैच था heavy machinery versus the Ascension के अंदर, जिसके अंदर की हैवी मशीनरी जीत जाती है। तो हम लोग अगले मैच की तरफ बढ़ते हैं जो कि है WWE Raw tag team championship के लिए, जिसके अंदर की मैच था Bobby Roodes and Chad Gable versus the Revival के बीच में, एंड इसके अंदर स्पेशल गेस्ट रेफरी थे कर्ट हॉकिंस। तो गाइस होता क्या है, बॉबी रूड और चैड गेबल रिटेन कर देते हैं। जब एंड के अंदर रिवाइवल इसका रिप्ले देखती है तो देखती है कि रेफरी ने गलती करी है, तो इसके अंदर वो लोग रेफरी को बहुत ज्यादा मारना शुरू हो जाते हैं। तो आ जाते हैं जैक राइडर जो कि फॉर्मर पार्टनर रह चुके हैं कर्ट हॉकिंस के। तो गाइस जब उनके पार्टनर को वो मार रहे होते हैं रिवाइवल, तो जैक राइडर उनकी हेल्प करने के लिए आ जाते हैं एंड बचा लेते हैं अपने पार्टनर को जो कि है कर्ट हॉकिंस को। तो गाइस ये वाला हमको उनका रियूनियन देखने को मिलता है Monday Night Raw के अंदर। तो ऐसा भी हो सकता है कि जो जैक राइडर और जो कर्ट हॉकिंस है आगे जाके वो लोग टैग टीम के अंदर लड़ें। तो गाइस ये देखना बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग था। तो हम लोग अगर लास्ट मैच के बारे में बात करें जो कि था main event of the show, वो था Ronda Rousey and Natalya versus Sasha Banks and Bayley. तो गाइस मैं आपको सीधा इसका रिजल्ट बता देता हूँ। इसके अंदर जो होता है साशा बैंक्स एंड बेली जीत जाती हैं अगेंस्ट रोंडा राउजी एंड नटालिया। तो गाइस अगर मैं बाकी सारी बैक स्टेज सेगमेंट की बात करूं तो डीन एम्ब्रोज यही कहते हैं कि वो इस साल का रॉयल रंबल जीतने वाले हैं। 2018 उनके लिए अच्छा नहीं था पर 2019 उनका है एंड वो जीतने वाले हैं रॉयल रंबल 2019। एंड जो दूसरी बैक स्टेज सेगमेंट थी वो थी टाइटस ओनियल की, जो कि बहुत अच्छा प्रोमो काटते हैं एंड वो अनाउंस करते हैं कि वो भी लड़ने वाले हैं 2019 के रॉयल रंबल के अंदर। तो गाइस अगर मैं ऑल एंड ऑल कहूँ तो इस बारी की Monday Night Raw average थी, पर कई सेगमेंट्स बहुत ही अच्छी थी, जैसे कि कुछ मैचेस जैसे कि मैंने आपको बताए थे Seth Rollins versus Drew McIntyre वाला। तो गाइस अगर आपको मेरा रिव्यू पसंद आया तो प्लीज लाइक करिए इस वीडियो को, सब्सक्राइब करिए Wrestle India को एंड नोटिफिकेशन बेल को दबाना ना भूलिए। तो हम लोग आपके लिए बहुत ही मेहनत करके और WWE कंटेंट लेकर आते रहेंगे दोस्तों। तो गाइस प्लीज स्टे ट्यून रहिए हमारे चैनल के लिए। तो गाइस मेरा नाम है गौतम, आप लोग देख रहे हो Wrestle India. मैं आपको मिलता हूँ अगली वीडियो के अंदर। Till then take care and peace.